नंबर थ्योरी के कुछ कोर कॉन्सेप्ट्स, जिनमें मेजर कॉन्सेप्ट्स जो हैं वो मैंने कल भी आपको बताए थे, पिछले लेक्चर्स में भी बताए हैं, but for now in this lecture we are going to see two major concepts, factors and multiples. Factors क्या होते हैं और Multiples क्या होते हैं, इनके बारे में हम बात करते हैं। सबसे पहली चीज़ है कि जब भी हम नंबर थ्योरी को देख रहे होते हैं mathematics के अंदर ख़ास तौर पे, factors हमारे सामने बेबहा आते हैं और ये factors data science में इतने ज़रूरी हैं। अगर आप बिग डेटा एनालिटिक्स की बात करें, एआई की बात करें, इतने ज़रूरी हैं कि अ-, अक्सर औकात हम चीज़ों के फैक्टराइज करके उनको यूटिलाइज करते हैं, जिसमें हम स्केलिंग का भी नाम ले लेते हैं, नॉर्मलाइजेशन का ले लेते हैं नाम, and there are many other rules. Second हमारे पास है Multiples. Multiples और factors, ये दोनों बहुत ही सिंपल चीज़ें हैं, लेकिन इनका इम्पैक्ट बहुत बड़ा है। कैसे, देखिएगा। Factors जो हैं ये नंबर्स होते हैं। पहले तो मैं गोरे की डेफिनेशन उठा के आपको देता हूँ यहाँ पे, ताकि आपको पता चल जाए कि हम सिर्फ अपनी मर्जी से नहीं यहाँ पे पढ़ रहे, हम गोरों की भी सुनते हैं, यानी कि जिन्होंने डेफिनेशंस बनाई हैं। ज़ाहिर बात है साडियाँ ने बनाइयाँ होंदियाँ तो असी कह देंदे। सो factors क्या होते हैं? Factors are the numbers, factors are the numbers, मैं इसको येलो कर लेता हूँ यहाँ से, अ, यहाँ पे factors जो हैं ये नंबर्स ही होते हैं, पहली बात तो ये, ठीक है। That can exactly divide another number, जो एग्जैक्टली डिवाइड करे अनदर नंबर को विदाउट लीविंग अ रिमाइंडर, ठीक है, यानी कि रिमाइंडर कोई ना छोड़े। रिमाइंडर्स क्या होते हैं इसके बारे में मैंने आपको कल बताया था, मैं दोबारा से बता देता हूं। जैसे यहां पे ये पांच है ना, पांच को अगर दो पे डिवाइड करते हैं तो हमारे पास जो बाकी बचता है, मतलब दो दो बार चार, यहां पे दो दो बार, अ, चार और एक पीछे बचा पांच, तो एक जो है हमारा रिमाइंडर है, ठीक है, रिमाइंडर जो बाकी बच गया। ये रिमाइंडर्स प्रोग्रामिंग के अंदर और Data Science के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट है और ये नंबर थ्योरी के पैटर्न्स को हमारे सामने अयां कर देते हैं। ऐसा अयां करते हैं, देखिएगा ज़रा, अगर रिमाइंडर बच जाए तो वो क्या होता है और रिमाइंडर ना बचे तो वो क्या होता है, इसके बारे में हमने कल भी डिस्कशन की थी, but for now we will see कि अगर हम किसी नंबर को डिवाइड करें, वो एग्जैक्टली एक नंबर को डिवाइड कर दे एंड then उसके पीछे रिमाइंडर कोई ना बचे। फॉर एग्जाम्पल मैं यहां पे आपको एक बात बताता हूं, बारह एक नंबर है, इसके factors हम तलाश करते हैं कि इसके factors कौन-कौन से हैं। हम सबसे पहले से स्टार्ट करते हैं, क्या बारह एक पे डिवाइड हो जाता है? बिल्कुल हो जाता है, ठीक है। क्या बारह दो पे डिवाइड हो जाता है? बिल्कुल हो जाता है, दो छः बार बारह।
ठीक है। क्या बारह तीन पे डिवाइड हो जाता है? बिल्कुल हो जाता है, तीन चार बार बारह। क्या बारह चार पे डिवाइड हो जाता है? यस हो जाता है, चार तीन बार बारह। क्या बारह पांच पे डिवाइड हो जाता है? नहीं, क्योंकि पांच दो बार दस और पीछे दो बच जाएगा, तो ये हम यहां से निकाल देते हैं, यानी कि इसको मैं क्रॉस लगा देता हूं। इसी तरीके से हम अगले नंबर पे जाते हैं, दैट इज सिक्स। क्या बारह छह पे डिवाइड होता है? बिल्कुल होता है, तो इसको हम कहेंगे छह दो बार बारह। क्या बारह सात पे डिवाइड होता है? आठ पे होता है, नौ पे होता है, दस पे होता है, ग्यारह पे होता है, बारह पे होता है, बारह पे बिल्कुल होता है। लेकिन जो बीच वाले नंबर हैं इन पे बारह डिवाइड नहीं होता विदाउट लिविंग अ रिमाइंडर, ठीक है। तो अब आप मुझे खुद बताएं कि हमारे पास इसके factors कितने आए। इसके factors आगे जनाब एक, दो, तीन, चार, छः और बारह। तो यही हमारे वो नंबर्स हैं जिनको हम factors बोलते हैं। तो बारह के जो factors हैं वो ये हैं one, two, three, four, six and twelve. समझ आई? अब यहां पे जो डेटा साइंटिस्ट चीज देखता है ना, वो एक पैटर्न देखता है। वो पैटर्न अभी मैं आपको बताने लगा हूं। जब आप यहां पे चेक करें, हमने एक पे डिवाइड किया हो गया, दो पे किया हो गया, तीन पे किया हो गया, चार पे किया हो गया, छह पे नहीं हो रहा, सॉरी छह पे हो गया, सात पे नहीं हो रहा, आठ पे नहीं हो रहा, नौ पे नहीं हो रहा, दस पे नहीं हो रहा, ग्यारह पे नहीं हो रहा। क्यों? क्योंकि छह दो बार बारह है। समझ आई बात की? सो इसी पैटर्न को आप आगे भी एनालाइज कर सकते हैं कि कब अगले आने वाले सारे के सारे मिसिंग होने हैं। ये बारह के फैक्टर हो गए। अगर मैं यही चौबीस के फैक्टर करना चाहूं तो मैं किस तरीके से इसके factors करूंगा? चौबीस हमारे पास एक पे भी हो जाता है, दो पे भी हो जाता है, तीन पे भी हो जाता है। तीन पे कैसे हो जाता है? आपको पता है तीन आठ बार चौबीस। लेकिन एक और तरीका है कि चौबीस को देखो कि यहां पे चौबीस है दो और चार, अगर हम इन दोनों को जमा कर लें तो ये बनता है छह। क्या छह तीन पे डिवाइड हो रहा है? एग्जैक्टली हो रहा है, इसका मतलब चौबीस भी हो जाएगा। तो ये कुछ रूल्स होते हैं mathematics के अंदर। चार और दो छह, छह तीन पे हो रहा है तो चौबीस भी हो जाएगा। सो इस तरीके से जब भी आपने देखना है कोई क्वांटिटी तीन पे डिवाइड हो रही है, अगर हो रही है तो ठीक, तो आप उसका सम लेके अगर देख लें, अगर वो हो रहा है तो मेन क्वांटिटी भी हो जाएगी। तीन आ गया, चार छह बार चौबीस, पांच नहीं होता, छह चार बार चौबीस, फिर हमारे पास सात और आठ तीन बार चौबीस, आठ आ गया। इसके अलावा और कौन सा हो सकता है? नौ भी नहीं होता, दस भी नहीं होता, ग्यारह भी नहीं, बारह दो बार चौबीस। और मैं यहां पे अगर डायरेक्टली चौबीस लिख दूं तो क्या ठीक नहीं होगा? मिसाल मैंने आपको दी थी ना पिछली दफा, अगर आप गौर करें तो यहां पे अगर मैं दोबारा से देखूं, यहां पे जब दो से ज़रब खा रहा है, बीच में कोई भी डिजिट नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि बारह ऑटोमेटिकली बारह प्लस बारह इज इक्वल टू चौबीस है, बारह दो बार, ठीक है। अब तेरह करेंगे ना, वो किसी और के साथ मल्टीप्लाई करते ही इससे बढ़ जाएगा, नंबर इंक्रीज कर जाएगा उसका। So whenever you are doing this factorization तो आपको पता चल जाता है। ठीक है जी, यहां पे क्लियर होगी आपको बात, समझ आ गई बात की जी। तो ये हमारे पास क्या चीजें हैं, ये हमारे पास हैं factors. अब देखते हैं Multiples क्या होते हैं। Multiples की डेफिनेशन भी पहले गोरे वाली आपके सामने रखता हूं, फिर हम मैलों की आपको दिखाता हूं। I am just kidding by the way. Multiples are, ये भी नंबर्स हैं, जारी बात है। What you get when you multiply a number by the integer. For example the first five multiples of four कौन कौन से होंगे, यानी कि मैं यहां पे चार का पहाड़ा लिखता हूं पहले। Four ones are four, four twos are eight, four threes are twelve and four fours are sixteen, four fives are twenty, four six are क्या हो जाएगा जनाब ट्वेंटी फोर। तो अगर मैं इसका टेबल लिख रहा हूं, आप गौर करें तो ये हमारे Multiples ही है ना, चार, आठ, बारह, सोलह, बीस और चौबीस। अगर मैं चार के पहले पांच मल्टीपल लिखना चाहूं, फर्स्ट फाइव Multiples ऑफ फोर, तो मैं लिखूंगा four, eight, twelve, sixteen and twenty. इस तरीके से आपके पास मल्टीपल आते हैं। ऐसा नंबर जब आप उसको मल्टीप्लाई करें फोर के साथ तो अगला नंबर उसके पास आ जाए। तो ये हमारे पास Multiples होते हैं। Multiples are when you get, what you get when you multiply a number by the integer. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल इसकी मिसाल देता हूं कि चार को जब किसी इंटीजर के साथ, यानी कि तीन हो, दो हो, चार हो, पांच हो, के साथ मल्टीप्लाई किया जाए, जो हमारे पास बाकी बचता है मल्टीप्लाई करने के बाद जो आता है हमारे पास, वो हमारा मल्टीपल होता है। तो इसका मतलब यह है कि चार को किसी भी इंटीजर के साथ जब मल्टीप्लाई करें, जो हमारे पास आए, इंटीजर की बात हो रही है, नॉट अबाउट डेसिमल पॉइंट्स, तो उसको हम Multiples बोलते हैं। ठीक है जी, यहाँ पे आपको क्लियर हो गया कि हमारे पास जो, अ, Multiples और factors हैं वो किस तरीके से, अ, चलते हैं। ये दो इंपॉर्टेंट चीज़ें क्यों ज़रूरी हैं Multiples और factors देखना, क्योंकि जब हम किसी चीज़ को फैक्टराइज कर रहे होते हैं या मल्टीप्लाई कर रहे होते हैं तो, अ, हम इन चीज़ों को मद्देनज़र रख के करते हैं कि उनके रूल्स क्या कह रहे हैं। से फॉर एग्जांपल अगर किसी की एज एटी मेरे पास आ रही है तो मैं उसको कैसे देखूंगा कि ये किस चीज़ का मल्टीपल है, इसके पीछे क्या ट्रेंड चल रहा था। मेरे पास जो ज़्यादातर एजेस आ रही थी वो डेसिमल पॉइंट में थी तो कैसे आ रही थी। अगर मेरे पास वो इंटीजर्स में है then I will talk about the number theory, उनके पैटर्न्स देखूंगा एंड सो ऑन, बाकी चीज़ें देखूंगा। तो factors and multiples यहाँ पे आपको क्लियर हो गए होंगे।